आइए दोस्तों, तो वीडियो की शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आया हूं क्वेश्चन आंसर्स Twelfth Night के। तो बिल्कुल भी समय ना लेते हुए सीधे चलते हैं वीडियो की ओर। तो first question, who is Orsino in love with at the beginning of the play? यानी कि ऑर्सिनो जो है, ड्यूक ऑर्सिनो, वो किसके प्रेम में है जब प्ले की शुरुआत होती है? Olivia, Viola, Maria, Malvolio. The correct answer is A, Olivia. आपको मालूम है कि ड्यूक ओर्सिनो जो है वो ओलिविया से प्रेम करता था। Complete the quote, if music be the food of. आपसे पूछा गया है कि if music be the food of के बाद में इस कोटेशन को पूरा करने के लिए इनमें से कौन सा वर्ड आएगा? स्लीप, सॉरो, लव, जॉय। तो आपको मालूम है ये इस प्ले की पहली लाइन है, if music be the food of love. तो करेक्ट आंसर है दोस्तों C. Where does Twelfth Night take place? ये जो वर्क है Twelfth Night, बारहवीं रात का, ये कहाँ पर प्लेस है, यानी इसमें जो स्थान दिखाया गया है दोस्तों वो कहाँ का स्थान दिखाया गया है, कौन सा स्थान दिखाया गया है? इंग्लैंड, इलीरिया, रूरिटेनिया, डेनमार्क। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों आपको मालूम है ड्यूक ओर्सिनो को ड्यूक ऑफ इलीरिया या Duke Orsino is known for Illyria या Twelfth Night is known for Illyria. इसमें इलीरिया के ड्यूक की कहानी है दोस्तों, तो याद रखिएगा इसका जो प्लेस है वो इलीरिया है। Why is Olivia unwilling to receive any visitors? Why means Olivia जो है किसी भी विजिटर से मिलने की इच्छा नहीं रखती है, यानी उसने मना कर दिया है, वो किसी से मिलना नहीं चाहती है। उसका कारण क्या है? She is hideously deformed, she is terribly shy, she can not speak, she is mourning for her dead brother. तो आपको मालूम है जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है फोर, यानी डी, she is mourning, वह शोकमग्न है अपने भाई की मृत्यु पर। The correct answer is D.
How does Viola come to be at Orsino's court? Viola Orsino के जो कोर्ट है, दरबार है, वहाँ तक कैसे पहुँचती है? She is shipwrecked nearby, उसका जहाज़ आसपास ही नष्ट हो गया था, टूट गया था। She is captured and made a slave, उसको पकड़ लिया गया और एक स्लेव बना दिया गया। She is invited to be a guest of Orsino, उसको एक गेस्ट के रूप में रखा गया ऑर्सिनो के। She is Orsino's daughter, वह ऑर्सिनो की बेटी है। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों, आपको मालूम है कि Twelfth Night में वोइला का जो जहाज़ है, शिप है, वो नियर बाई शिप रैक्ड हो गया, टूट गया, समुद्री तूफान में फंस गया, जिसके कारण वो सब लोग इधर-उधर हो गए। तो correct answer is A. Why is Sir Andrew Aguecheek staying at Olivia's home? देखिए, आपसे पूछा जाएगा सर एंड्रयू का जिक्र कि सर एंड्रयू जो है वो ओलिविया के होम पर क्यों रुके हुए हैं। तो he is her uncle, simple सा क्वेश्चन है। He is trying to court Maria, he is trying to court Olivia, he is Malvolio's brother. The correct answer is C, he is trying to court Olivia. वह ओलिविया को अपने प्रेम में लाना चाहते हैं, ओलिविया के चक्कर में हैं, वो चाहते हैं कि मैं ओलिविया को जो है अपने प्रेम में फंसा लूँ, ओलिविया मुझे प्रेम करेगी, वो मेरे साथ विवाह करेगी, इस लालच में वो वहाँ पर रुके रहते हैं। How does Viola disguise herself? Viola ने अपना जो रूप परिवर्तन किया है वो किस फॉर्म में है या किस रूप में? She puts on makeup to make herself resemble an old woman. वह एक बूढ़ी स्त्री दिखना चाहती है, इस तरह का उसने, अ, रूप रखा है। She dresses like a man, उसने एक लड़के की तरह ड्रेस पहना हुआ है। She shaves her head and wears a false beard. उसने अपने हेड को मुंडवा दिया है और वो जो है दाढ़ी लगाए हुए है। She does not disguise herself, उसने अपने आप को डिस्गाइज नहीं किया है। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों, she dresses like a man, उसने एक लड़के के रूप में अपने आप को रखा है, रूप बदला है। और as you know very well, Viola's disguise name is Cesario.
What is Malvolio's position? Malvolio की पोजीशन क्या है इस प्ले के अंदर? He is Orsino's fool, वह ओर्सिनो का फूल है। He is Viola's butler, वह वोयला का बटलर है। He is Butler आप समझते होंगे खानसामा। He is Sir Toby's butler. He is Olivia's steward. तो आपसे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और ये क्वेश्चन टीजीटी में पूछा जा चुका है, तो इसको आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा मालवोलियो के बारे में। तो आपको पता है कि he is Olivia's steward, वह ओलिविया का स्टीवार्ड है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा who is the steward of Olivia, तो आप करेक्ट आंसर दीजिएगा कि Malvolio. What is Sir Toby's great vice? Sir Toby की सबसे अच्छी चीज़ क्या है? He is drunkard, अच्छी चीज़ कह दिया दोस्तों मैंने गलती से। He is glutton, he enjoys pornography, he has no vices, उसके अंदर कोई भी वाइसेस नहीं है। आपको मालूम होगा कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सबसे पहला, he is a drunkard, वह एक शराबी है, खाने पीने का बहुत शौकीन है, पेटू है। तो ध्यान दीजिएगा आप, ये जो पहला वाला है दोस्तों वो कहता है शराब नहीं है तो कुछ भी नहीं है। हाँ, what is without al alcohol and cake. तो फर्स्ट क्वेश्चन आप बिल्कुल याद रखिएगा, he is a drunkard, और वह लालच देता रहता है सर एंड्रयू को, शराब पीता रहता है उससे। Who does Orsino send to carry his message to Olivia? Orsino किसको भेजता है अपना मैसेज लेकर के ओलिविया के पास? मालवोलियो को भेजता है, फेस्टे को भेजता है, वोयला को भेजता है इन डिस्गाइज एज सेजेरियो, और सेबेस्टियन को भेजता है। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है सी, इन डिस्गाइज। किसको? वोयला को भेजता है सेजेरियो के रूप में, किसके पास? ओलिविया के पास। Who does Viola fall in love with? Viola किसके प्रेम में पड़ जाती है? देखिए ध्यान से सुनिए, वोयला को पूछा गया है कि वोयला किसके प्रेम में पड़ जाती है? मालवोलियो के, ओर्सिनो के, सर टॉबी के, ओलिविया के। तो आप ध्यान दीजिए कि Viola fall in love with Orsino. The correct answer is B, Orsino. Viola जो है वो ऑर्सिनो के प्रेम में पड़ जाती है।
Who does Olivia fall in love with? Olivia किसके प्रेम में पड़ जाती है? अब ये ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पर जो लव ऑफ ट्रायंगल है, अभी मैं आपको समझाता हूँ, लव ऑफ ट्रायंगल दिखाया गया है इसमें। तो ओलिविया किसके प्रेम में पड़ती है? ओर्सिनो के, मालवोलियो के, एंटोनियो के या वॉयला के, in disguise as Cesario. The correct answer is D. अब आपको समझाता हूँ, देखिए एक तरफ है, अ, ड्यूक, ड्यूक यानी ओर्सिनो, एक तरफ है ओलिविया और एक तरफ है वोइला। अब मज़े की बात देखिए, ड्यूक लव करता है ओलिविया को, ओलिविया लव करती है वोइला को, क्योंकि वो उसको एक लड़के के रूप में जानती है, सेजेरियो के रूप में, और वोइला प्रेम करने लगती है ड्यूक को। तो ये ट्रायंगल आप ज़रूर याद रखिएगा। Who is Sebastian? अब सेबेस्टियन कौन है प्ले के अंदर? Viola's brother, Orsino's cousin, Olivia's fool, Malvolio's son. तो आपको मालूम है Sebastian was the brother of Viola, ये वोइला का भाई है। और ये भी ध्यान रखिएगा, आपसे पूछा जाए ट्विंस कौन है इस प्ले के अंदर, तो ट्विंस जो हैं वो दोस्तों ये सेबेस्टियन और वोइला जुड़वा भाई बहन है। Who forges the letter that Malvolio thinks is from Olivia? किसने जो एक इसमें एक लेटर की कहानी है दोस्तों, फोर्जरी की जाती है लेटर के माध्यम से। Who forge the letter, तो उस लेटर को कौन लिखता है? That Malvolio thinks is from Olivia, जिसको मालवोलियो समझता है कि वो ओलिविया से उसको मिला है। फेस्टे, सर टॉबी, मारिया और Viola. The correct answer is C, Maria. Maria उसको छेड़ने के लिए, उसको थोड़ा परेशान करने के लिए एक पत्र लिख देती है और वो पत्र जो है मालवोलियो पढ़ता है और मालवोलियो को लगता है कि ओलिविया ने मुझको लेटर भेजा है। और बेचारा बन ठन के बड़े कपड़े वपड़े पहन के, बूट वूट पहन के, श्रृंगार करके बढ़िया सा ज़बरदस्त सा स्मार्ट सा बन के घूमता रहता है ओलिविया के आसपास। What does the forged letter make Malvolio believe? उस फोर्ज लेटर के माध्यम से क्या हुआ या क्या उसका अर्थ बना? That Maria is in love with him, कि मारिया उसके साथ प्रेम में है। That he is going to inherit a fortune, कि अब उसका भाग्य कुछ परिवर्तन करेगा। The Viola is in love with him, that Olivia is in love with him. तो आपको मालूम है करेक्ट आंसर है डी। उस पत्र के माध्यम से मालवोलियो को ये एहसास होने लगा पढ़ करके उसको कि ओलिविया उससे प्रेम करती है। Who takes care of Sebastian after he is shipwrecked? Sebastian जो कि वोइला का भाई है उसकी देखभाल कौन करता है जब वो शिपरेक में बिछड़ जाते हैं? Viola, Feste, Malvolio, Antonio. The correct answer is D, Antonio. Who challenge Cesario to a duel? Duel. एक द्वंद्व युद्ध के लिए कौन चैलेंज करता है सिजेरियो को? Orsino, Sir Andrew, Malvolio, Antonio. The correct answer is B, Sir Andrew. What does Malvolio wear in the hope of pleasing Olivia? Malvolio Olivia को प्रसन्न करने के लिए क्या पहने रहता है? Green leggings, women's clothing, yellow stockings and crossed garters, a red wing and silver pantaloons. तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है C, a yellow, yellow stockings and crossed garters. Why does Antonio travel to Illyria? Antonio Illyria की यात्रा क्यों करता है? To be close to Sebastian, क्योंकि वह सेबेस्टियन के क्लोज है। To get revenge on Orsino, क्योंकि वह ऑर्सिनो से बदला लेना चाहता है। टू वू ओलिविया, क्योंकि वह ओलिविया को छलना चाहता है। He does not travel, वह यात्रा नहीं करता। तो why does Antonio travel to Illyria? क्योंकि वो सेबेस्टियन के क्लोज है, सेबेस्टियन के साथ है, इसलिए वह इलीरिया की यात्रा करता है। और वहाँ पर जो है आपको मालूम है कि वो बिछड़ गए थे अलग-अलग, तो सब जो सेबेस्टियन का की बहन है वोइला, वहाँ पर सब एक प्ले होता है, उसमें ये सब मिलते हैं। ये पूरा एक प्ले है बिछड़ने का, शुरुआत शिपरेक से होती है इली-, इलीरिया के निकट। तो आपको मालूम है ये सेबेस्टियन एंटोनियो साथ हैं और इसीलिए एंटोनियो जो है सेबेस्टियन के साथ फिल्म में, अ, उसको उसकी सिस्टर की तलाश में इधर-उधर घूमते हैं।
Why does Sir Andrew try to fight with Sebastian? Sir Andrew Sebastian से क्यों लड़ना चाहता है? He thinks that Sebastian has killed Orsino. उसने सोचा कि सेबेस्टियन को मार दिया गया है। हैज़ किल्ड ओर्सिनो, सेबेस्टियन ने ओर्सिनो को मार दिया है। He thinks that Sebastian wants to kill Sir Toby. वह ये सोचता है कि सेबेस्टियन सर टॉबी को मारना चाहता है। वह ये सोचता है कि Sebastian in love with Maria, Sebastian Maria से प्रेम करता है इस कारण से। He thinks that Sebastian is Cesario. वह सोचता है कि सेबेस्टियन जो है वो सिजेरियो है। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है D. Sir Andrew try to fight Sebastian. Sir Andrew इसलिए लड़ना चाहता है क्योंकि वह सेबेस्टियन को वोयला समझ लेता है जो कि सिजेरियो के रूप में थी। तो सेबेस्टियन से, सेबेस्टियन को वो सिजेरियो समझता है और उससे लड़ने लगता है। What do Sir Toby and the others do to Malvolio? What do Sir Toby and the others do to Malvolio? सभी लोग मालवोलियो के साथ क्या करते हैं? They kill him, they lock him in dark room, they tar and feather him, they get him drunk and convince him to sing with them. तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है B, they lock him in a dark room and tell him he is mad. देखिए ध्यान से सुनिए क्या कहा जा रहा है इसमें कि वे लोग उसको परेशान करते हैं, मालवोलियो को बंद कर देते हैं कमरे में और उसको पागल साबित कर देते हैं। What disguise does Feste wear when he speaks with Malvolio? What does what disguise does Feste wear? उस समय जो फेस्टे है उसने क्या डिस्गाइज किया हुआ है when he speaks the Malvolio with Malvolio, जब वो मालवोलियो से बात करता है। Cesario, Olivia, Sir Topas the curate and angel. तो आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में मिलता है तो आप समझिए कि बहुत आपका दिल खुश हो जाएगा। आपसे एक कैरेक्टर पूछा जाएगा दोस्तों कि सर टोपाज जो है वो शेक्सपियर के किस प्ले में आया है। तो याद रखिएगा सर टोपाज का जो रोल है दोस्तों वो फेस्टे के द्वारा डिस्गाइज फॉर्म में है इस प्ले के अंदर, यानी Twelfth Night के अंदर। तो याद रखिएगा अगर आपसे पूछ लिया जाए सर टोपाज किस प्ले में है तो Twelfth Night में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Who does Olivia marry? Olivia किससे विवाह करती है? सेबेस्टियन से, एंटोनियो से, ऑर्सिनो से, मालवोलियो से। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ए, सेबेस्टियन से।
When he realizes that Cesario is a woman, what does Orsino do? जब उसको लगता है कि सिजेरियो जो है वो एक वुमेन है तो ओर्सिनो क्या करता है? He orders her execute, he banishes her, he betroths her to Antonio, he decided to marry her. तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो डी है, वो तैयार हो जाता है वोइला से विवाह करने के लिए। Which character does not get married or plan to at the end of the play? Which character does not get married, इसमें से किस कैरेक्टर का विवाह नहीं होता है और plan to the end of the play, play की समाप्ति पर? ओर्सिनो, सर टॉबी, सेबेस्टियन, मालवोलियो। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है डी, मालवोलियो। क्लियर, याद रखिएगा दोस्तों। यहाँ पर एक चीज़ आपको बता दूं दोस्तों कि प्ले बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और यहाँ पर जो सर टॉबी है उसका रोल भी बहुत इम्पॉर्टेंट है और काफ़ी अच्छा है। जब आप इसको पढ़ेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा, बहुत ही हंसी आएगी, मुस्कुराहट आएगी, बुद्धिमानी से भरी कॉमेडी है ये शेक्सपियर की। तो उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चंस पसंद आए होंगे दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.